हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ ऑडियो वीडियो मेथड, जिसे हम ऑडियो विजुअल मेथड के नाम से भी जानते हैं, इस टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। Hello everyone, I am Kajal Dhami and welcome to my channel Pupil Teacher. I hope आप सभी ठीक होंगे। इस टॉपिक को डिटेल में डिस्कस करते हैं और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ऑडियो वीडियो मेथड को इंग्लिश टीचिंग में काफ़ी इफेक्टिव मेथड माना जाता है, जिसके थ्रू हम अपनी क्लास में बच्चों का अटेंशन गेन कर सकते हैं। इसके अलावा इसे हम कॉमनली ऑडियो विजुअल मेथड के नाम से भी जानते हैं। तो चलिए इनके पॉइंट्स को वन बाय वन डिस्कस करें। फर्स्ट पॉइंट हमारे सामने है। फर्स्ट पॉइंट में बता रखा है one of the most effective method of English teaching, क्योंकि इससे बच्चों का आप अटेंशन गेन कर सकते हो, क्लासरूम ज़्यादा इंटरेक्टिव और इंटरेस्टिंग बन जाती है, तो काफ़ी इफेक्टिव मेथड इसे माना जाता है। नेक्स्ट पॉइंट में हमें यहाँ पे बता रखा है कि ये जो मेथड है ये कब डेवलप हुआ था। This method was developed in the United State during the World War Second. World War Second के टाइम में ऑडियो विजुअल एड्स को ज़्यादा इफेक्टिवली यूज़ किया जाता था और इसे एक इनोवेटिव तरीका माना गया था और इसके बाद इसे टीचिंग में भी इम्प्लीमेंट किया गया। ये जो ऑडियो विजुअल वर्ड है ये दो डिफरेंट वर्ड का कॉम्बिनेशन है। ऑडियो वर्ड का लिटरल मीनिंग यहाँ पे हियरिंग का होता है और साथ ही साथ विजुअल वर्ड का मतलब होता है जब हम किसी चीज़ को देख पाते हैं। यानी कि यहाँ पे बच्चा दो काम साथ में कर रहा है, किसी चीज़ को सुन भी रहा है और साथ ही साथ उसे देख भी रहा है। तो इस तरीके से हम ये कह सकते हैं कि बच्चा यहाँ पे दो डिफरेंट सेंसेस को यूज़ कर रहा है, हियरिंग के लिए भी और देखने के लिए भी। तो चलिए अब एक डेफिनेशन देखते हैं जो कि हमें केपी नीरजा द्वारा दी गई है। यहाँ पे हमें बता रखा according to KP Neerja an audio visual aid is an instrumental device. ये क्या है, एक तरीके से इंस्ट्रूमेंटल डिवाइस है in which the message can be heard as well as seen. यानी कि ये एक इंस्ट्रूमेंटल डिवाइस है जिसमें कोई भी मैसेज बच्चा वहाँ पे सुन भी पा रहा है और उस चीज़ को देख भी पा रहा है। यानी कि एक तरीके से ये मोशन पिक्चर की तरह चलेगी। जैसे हम कोई मूवी देखते हैं तो उसमें हम लोग किसी चीज़ को देख भी रहे हैं और साथ ही साथ उनकी आवाज़ सुन भी रहे हैं। इससे बच्चा जल्दी से टॉपिक को समझ पाएगा और डीप अंडरस्टैंडिंग भी बिठा पाएगा। अब चलिए आगे बढ़ते हैं और अब हम डिस्कस करेंगे purpose of audio visual aids, यानी कि इनका क्या पर्पस होता है। तो पहले पॉइंट में हमें यहाँ पे बता रखा है बेस्ट मोटिवेशन। इससे बच्चे को मोटिवेशन मिलता है किसी भी नई चीज़ को सीखने के लिए।
अगर स्टूडेंट इंटरेस्ट ही नहीं डेवलप कर पाएगा किसी टॉपिक के रिगार्डिंग तो बच्चा मोटिवेट फील नहीं करेगा। तो यानी कि हम लोगों को सबसे पहले बच्चे का इंटरेस्ट डेवलप करवाना है, बच्चे को मोटिवेट करना है। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे लिखा है क्लियर इमेज, यानी कि बच्चा जिस टॉपिक को पढ़ रहा है, बच्चा जिस टॉपिक के बारे में समझ रहा है, उसके बारे में उसके माइंड में एक क्लियर इमेज बन जाए, ये ऑडियो विजुअल एड्स का पर्पस होता है। अब चलिए नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे बता रखा है सेव एनर्जी एंड टाइम। इससे टीचर का भी और साथ ही साथ स्टूडेंट का भी एनर्जी और टाइम दोनों चीज़ें सेव हो जाती हैं। जिस टॉपिक को टीचर को इमेजिनेशन के थ्रू समझाने में थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा, वहीं जब टीचर ऑडियो विजुअल एड्स का यूज़ करेंगी तो बच्चा उस चीज़ को देख पाएगा और बच्चा जल्दी उस चीज़ को समझ पाएगा। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे है कैप्चर अटेंशन। टीचर यहाँ पे बच्चों का अटेंशन भी कैप्चर कर पाएंगी। जैसे अगर कोई इंटरैक्टिव इमेज लगा दी किसी भी स्क्रीन में तो वहाँ पे बच्चे सारे उस चीज़ को देखने लग जाएंगे। तो कहीं ना कहीं इस तरीके से बच्चों का अटेंशन भी गेन किया जा सकता है। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे लिखा है इंक्रीज अंडरस्टैंडिंग एंड रिटेंशन, यानी कि बच्चा किसी टॉपिक को जल्दी से समझ पाएगा, अंडरस्टैंड कर पाएगा और साथ ही साथ जो चीज़ें समझी हैं वो ज़्यादा देर तक रिटेन भी रहेंगी, यानी कि बच्चे का रिटेंशन पावर भी यहाँ पे इंक्रीज होता है। अब चलिए आगे कुछ डिफरेंट ऑडियो विजुअल एड्स को जरा डिस्कस करते हैं जो कि क्लासरूम में टीचिंग को इंटरैक्टिव बनाने के लिए यूज़ किया जाता है। अब हमारे सामने टॉपिक है kind of audio visual aids. तो देखिए three different kind of audio visual aids normally classroom में यूज़ किए जाते हैं, जिसमें सबसे पहले आता है ऑडियो एड्स। ऑडियो वर्ड का मतलब ही यहाँ पे हियरिंग होता है, यानी कि कुछ ऐसे एड्स जो कि बच्चा सुन के उस चीज़ को समझ पा रहा है। जैसे कि यहाँ पे एग्जाम्पल के फॉर्म में दिया हुआ है रेडियो, टेप रिकॉर्डर, ग्रामोफोन और ऐसे कुछ और एग्जाम्पल भी हमारे ऑडियो एड्स के अंदर काउंट होंगे। अब चलिए नेक्स्ट एड समझते हैं जो कि है ऑडियो विजुअल एड्स, यानी कि कुछ ऐसे एड्स जिसमें ऑडियो यानी कि हियरिंग और विजुअल यानी कि किसी चीज़ को देखना यानी कि सीइंग, दोनों चीज़ें साथ में हो रही है। जैसे कि टेलीविज़न हो गया, सिनेमा हो गया, कंप्यूटर हो गए, ये कुछ एग्जाम्पल हो गए ऑडियो विजुअल एड्स के। अगर आपने मेरी बाकी टीचिंग मेथड्स की वीडियो नहीं देखी तो आपको डिस्क्रिप्शन में उन वीडियोस के प्लेलिस्ट की लिंक मिल जाएगी, आप वहां से वो टॉपिक देख सकते हैं। इसके अलावा CDP, English pedagogy, maths pedagogy, Hindi pedagogy, इन सभी की प्लेलिस्ट के लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, आप चाहें तो वो वीडियोस भी देख सकते हैं।
अब चलिए नेक्स्ट ऑडियो विजुअल एड्स की तरफ चलते हैं, जो कि है विजुअल एड्स। विजुअल एड्स वो होते हैं जो चीज़ें हम देख के किसी चीज़ को समझ पाते हैं। तो ये basically different different teaching aids है जो हमारे क्लासरूम में यूज़ किए जाते हैं ताकि हमारी टीचिंग को और इफेक्टिव और इम्प्रेसिव बना सकें। विजुअल एड्स के अंदर आ जाते हैं ब्लैक बोर्ड, जिसे बच्चा देख के उस चीज़ को समझ पाएगा। इसके अलावा बुक्स हो गए, चार्ट, मैप, ग्लोब, मॉडल, ये कुछ आपकी विजुअल एड्स के अंदर काउंट होते हैं। अभी मैंने आपके साथ डिस्कस किया different type of audio visual aids. अब चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे functions of audio visual aids. ये जो ऑडियो विजुअल एड्स हम क्लासरूम में यूज़ करते हैं, इनके क्या फंक्शन है। तो चलिए पहले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। पहले पॉइंट में हमें यहाँ पे बता रखा है they have high degree of interest for student, यानी कि ऑडियो विजुअल एड्स जो होते हैं इनमें बच्चों का इंटरेस्ट डेवलप करने की कैपेसिटी सबसे ज़्यादा होती है। देखिए, अगर हम क्लासरूम में सिर्फ ब्लैक बोर्ड और बुक को यूज़ करके क्लास में पढ़ाएं तो कहीं ना कहीं एक ऐसा टाइम आएगा कि बच्चा एक टाइम के बाद इंटरेस्ट डेवलप नहीं कर पाएगा और साथ ही साथ हम भी बच्चे के साथ लिंक नहीं हो पाएंगे। बट अगर हम क्लासरूम में different audio visual aids use करते हैं तो इससे बच्चे का इंटरेस्ट डेवलप रहेगा। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे है they make learning more permanent. जैसे कि हमने यहाँ पे आगे पहले डिस्कस किया था कि ऑडियो विजुअल एड्स लर्निंग को रिटेंशन प्रोवाइड करता है। रिटेंशन यानी कि आप किसी चीज़ को समझ पा रहे हो और समझने के बाद कितनी देर तक उस चीज़ को याद रख पा रहे हो। तो यहाँ पे हमें बता रखा है कि ऑडियो विजुअल एड्स जो हैं ये लर्निंग को ज़्यादा परमानेंट बना देते हैं, यानी कि बच्चा अगर ऑडियो विजुअल एड की मदद से किसी चीज़ को समझेगा या किसी चीज़ को पढ़ेगा तो वो उसके दिमाग में परमानेंटली रह जाएगा। अब चलिए नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है डेवलप कॉन्टिन्यूटी ऑफ थॉट, यानी कि बच्चे की जो थॉट प्रोसेस है उसमें कॉन्टिन्यूटी बनी रहेगी। बच्चा किसी चीज़ के बारे में आउट ऑफ द बॉक्स जाके उस चीज़ के बारे में सोच पाएगा और समझ पाएगा कि हमें अगर इस चीज़ को ऐसे याद करना है या फिर इस चीज़ को इस तरीके से समझना है तो इसके और क्या ऑल्टरनेटिव मेथड हो सकते हैं। आगे यहाँ पे बता रखा है this is specially true of motion picture. अगर बच्चे को मोशन पिक्चर की मदद से पढ़ाया जाए, जैसे कि हमारी पीपीटी स्लाइड्स होती हैं, अगर हम उनमें वॉइस भी आप ऐड कर दो तो वो मोशन पिक्चर हो जाएंगी। इससे बच्चा आगे की स्टोरी, जैसे कि अगर मैं क्लासरूम में एक स्टोरी पढ़ा रही हूँ और स्टोरी में मैंने डिफरेंट डिफरेंट स्लाइड में डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें ऐड कर दी, अगर मैंने स्टोरी स्लाइड वाइज पढ़ाई तो कहीं ना कहीं बच्चा आगे की स्लाइड में क्या होने वाला है वो उसके दिमाग में चल रहा होगा। इससे हम बोलेंगे कि बच्चे की जो थॉट प्रोसेस है उसमें कंटिन्यूटी भी बनी रहेगी। अब चलिए नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे है They offer a reality of experience. यानी कि अगर हम क्लासरूम में सिर्फ और सिर्फ ब्लैक बोर्ड और बुक की मदद से पढ़ाएं, जैसे कि अगर मैं ट्री के बारे में बता रही हूँ और मैंने ऐसे बुक में दिखा दिया कि ये ट्री है, तो कहीं ना कहीं बच्चा उस चीज़ को देखेगा, याद भी रखेगा, पर देर तक रिटेन नहीं रख पाएगा। बट अगर मैं उसे एक मॉडल की मदद से पढ़ाऊँ या फिर फील्ड विजिट करा दूँ और एक ट्री दिखा दूँ, तो इससे बच्चे को रियल लाइफ एक्सपीरियंस मिलेगा। तो कहीं ना कहीं ये जो ऑडियो विजुअल एड्स होते हैं, ये बच्चे की लर्निंग को रिटेन रखने में, बच्चे की अंडरस्टैंडिंग को बढ़ाने में और कहीं ना कहीं कंटिन्यूटी को इंक्रीज़ करने में मदद करता है। I hope आपको ये टॉपिक क्लियर हुआ होगा। इस वीडियो में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Bye bye, take care.